हाय गाइस, स्वागत है हमारे YouTube channel Hind competition classes. आज हम आपके लिए 20 क्वेश्चन जो भारत का भूगोल पे बना है, ठीक है, उसको आपके पास लेकर के आए हैं और इसको नोट ज़रूर कीजिएगा और इसको लर्न ज़रूर कर लीजिएगा, जो आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है? ठीक है, लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा 36। कितनी है? 36। लक्षद्वीप की राजधानी पूछ लेगा तो क्या हो जाएगा? करावती। क्या हो जाएगा? इसकी राजधानी करावती। तो लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या 36, ठीक है, इसकी राजधानी करावती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्त। भारतीयों के लिए समुद्री मार्ग खोज करने का श्रेय किसे जाता है? ठीक है ना, यानी भारतीय भारतीयों के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसे जाता है? तो आपका हो जाएगा पुर्तगालियों को। किसको? पुर्त पुर्तगालियों को समुद्री मार्ग खोजने का श्रेय भारतीय लोगों को प्रति किसको जाता है? तो पुर्तगालियों को जाता है। ठीक है ना, यानी समुद्री मार्ग की खोज सबसे पहले किसने की? भारत में हो जाएंगे पुर्तगाली लोग। ठीक है, next answer question, Mount Abu किस राज्य में स्थित है? ठीक है, माउंट आबू किस राज्य में स्थित है? जवाब हो जाएगा आपका राजस्थान, राजस्थान में स्थित है। ठीक है, इसकी राजधानी जयपुर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों के साथ लगती है? आंसर हो जाएगा आपका सिक्किम। सिक्किम की सीमा तीन देशों से भूटान, नेपाल, भूटान और चीन से लगती है। और सिक्किम हमारे देश का पहला ऑर्गेनिक स्टेट के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बैरन ज्वालामुखी द्वीप कहाँ स्थित है? ठीक है ना, यानी कि बैरन ज्वालामुखी द्वीप कहाँ स्थित है? ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा अंडमान द्वीप समूह पर। अंडमान द्वीप समूह पर, ध्यान दीजिएगा, अंडमान होता है और निकोबार होता है, लेकिन ये कहाँ स्थित है? अंडमान पे स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? पोर्ट ब्लेयर कहाँ स्थित है? तो ये ध्यान दीजिएगा, आपका जवाब हो जाएगा दक्षिणी अंडमान पर। कहाँ स्थित है? दक्षिणी अंडमान पर पोर्ट ब्लेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिमालय पर्वत किस का मुख्य प्रकार है? ठीक है, हिमालय पर्वत किसका मुख्य प्रकार है? तो हो जाएगा आपका आंसर वलित पर्वत का। ठीक है, वलित पर्वत का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस हिमालय चोटी को सागर माता के नाम से, ठीक है, यह मेरे पीछे वीडियो में हमने इसके बारे में चर्चा किया, उसको जरूर देखिएगा। किस हिमालय चोटी को सागर माता के नाम से जाना जाता है? कहाँ? ध्यान दीजिएगा, नेपाल में भी जाना जाता है, लेकिन सागर माता के नाम से भी जाना जाता है। तो आप ध्यान दीजिएगा, हो जाएगा आपका Mount Everest. Mount Everest, Mount Everest की ऊंचाई कितनी हो जाए, हो गई है? अट्ठासी अड़तालीस जीरो चार आठ, ठीक है, यानी इतना इसकी स्पीड हो गई है, ठीक है, ध्यान दीजिए, चौरासी है, सॉरी चौरासी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार का शोक किस नदी के नाम से जाना जाता है? सारो ऑफ बिहार किस नदी को जाना जाता है? ध्यान दीजिएगा, कई बार एग्जाम में आए चु-, आ चुके एग्जाम में क्वेश्चन है, तो ध्यान दीजिएगा, कोसी नदी को। किसको? कोसी नदी को बिहार का सारो कहते हैं, ठीक है ना, यानी दुख का समय, यानी कि शोक माने लहर, यानी कोसी नदी को बिहार का शोक नदी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो आ-, इसका हो जाएगा माजुली। कौन सा नाम है उसका? माजुली द्वीप। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो माजुली द्वीप है। किस नदी पे है? तो ब्रह्मपुत्र, ये ध्यान दीजिएगा, ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र नदी पर, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? कई बार क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं, गंगा को बांग्लादेश में किस नदी के नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा पद्मा, ठीक है ना, पद्मा के नाम से गंगा को बांग्लादेश में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लिपुलेख दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? लिपुलेख दर्रे से भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं हमेशा, तो आप इसको जरूर याद कीजिएगा। तो लिपुलेख दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आपका हो जाएगा उत्तराखंड, उत्तराखंड में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है? रोहतांग दर्रा किस राज्य में स्थित है? दर्रों से क्वेश्चन हमेशा बार बार बनता है, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। कहाँ? हिमाचल प्रदेश में यह दर्रे स्थित हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है?
क्वेश्चन देखते हैं।
दर्रे से जरूर ध्यान दीजिएगा, आप लोग इसको याद करने की कोशिश हमेशा कीजिएगा, क्योंकि दर्रे से क्वेश्चन हमेशा बनता है। तो नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो हो जाएगा सिक्किम, सिक्किम में, ठीक है। नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है? सिक्किम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? ठीक है, पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? तो ध्यान दीजिएगा महेंद्रगिरी, महेंद्रगिरी, जो पूर्वी घाट के सर्वोच्च शिखर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण भारत में सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन है, ठीक है ना, यानी दक्षिण भारत का पर, सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? तो आप ध्यान दीजिए, कई बार क्वेश्चन में आया है अनाई मुड़ी, ठीक है ना, अनाई मुड़ी या मुड़ी, ठीक है ना, अनाई मुड़ी के नाम से जाना जाता है, जो दक्षिण भारत का सर्वोच्च शिखर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरावली की श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित है? वेरी इंपॉर्टेंट, अरावली की श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा आपका राजस्थान, राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? गुरु शिखर चोटी किस राज्य में स्थित है? तो ये भी ध्यान दीजिएगा, ये है राजस्थान में, ये भी राजस्थान में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? ठीक है, यानी उद्गम पूछता है, ठीक है ना, किसी नदियों का, तो दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? आंसर हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर, छोटा छोटा नागपुर पठार के पलामू से। दामोदर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? छोटा नागपुर पठार के पलामू से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत की किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा पुल का पुल बनाया गया है? ठीक है ना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आया, आया भी था एग्जाम में। भारत की किस नदी पर विश्व का सबसे ऊंचा पुल बनाया गया है? तो आपका आंसर हो जाएगा चेनाब नदी पर। चेनाब नदी पर दुनिया का सबसे ऊंचा पुल का निर्माण किया गया था। सो गाइज, यह भारत के भूगोल के बारे में यह 20 क्वेश्चन आपके लिए लेकर के आए थे, जो आगामी एग्जाम में यह रिपीट होने की संभावना 100% है, तो इसको जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.